स्वागत है आप सभी का गुरू के SB यूटूब चैनल पर और आज हम निकले हैं अपने घर से अपने ससुराल की ओर और ये रास्ते में ग्राम पंचैद बजड़ी से खोड़ा की ओर और उसके बाद फिर बीच में सीधे हम पहुंचेंगे अजब अपनी जहां से गाड़ी पार्गे करेंगे उसके बागत पर और इस सांदार प्राक्रतिक द्रिश्य आप सभी के साथ गुरू के जंगल के और ये रास्ते में कुछा चीजिज़े हो ही है चीळ के पीड़ से पाहीं और इकी पीड़ पर कितने सारे घंडे जिनको आप को very well ऐसा है है यहां पर लिशा और दिखुट लब अलब भरे हुए हैं तो रास्ते में ऐसे आपको और भी बहुत सारे गमले जोगा जोगा पर जो जितना मोटा पेड़ उतने ज्यादा गमले और काफी मात्रा में यही पिड़ पर आठाट दस बार बार भी गमले लगाए गए हैं जंग बुराज काफल आदी सभी पेड़ यहां पर और यह है रास्ता जिससे हमें चलना है जंगल के बीच से आगे धीरी धीरे कहते हैं बढ़ेंगे तो जंगल घना घना होते जाएगा बैग में पांस से दस किलो सामाल ने जाना बड़ा टफ है यहां पर एक फंटा लगाता चल लेकिन अब क्या गरें निहाल भी उसको जाने का बड़ा मन था तो लगी है वही पग्णन्डी में मेरे साथ और यह हम कुछी दिर बात यह जो पहला पड़ाव है सैम देपता का मंदिर उसके आसपास की निजी तलहटी में है और कुछी दिर में हम पहुंचेंगे सैम समने काफी साथ दिया और ज्यादा तेज धूब भी नहीं थी तो मिलते है आगे आप चलते रहे हमारे स्वाथ और यह दो हुई यह बिल्कुल यह जो इंट्रेंस गेट जैसा बना है यह गेट पहचान है कि यहां से आप मंदिर एकदम नजदिक है वेलकम यानिकि स्वाग स्वागत करता है यहां पर यह दो पेड़ी स्वका से आपस में सटे हुए है असा लगता है कि यह स्वागत द्वार बना हुए और यही पर ओपट धार में टॉप में यह सेम देपता का मंदिर है और आपको मंदिर के पास जाकर उसके दर्सन कराए जाएंगे और उसके बार आपको आगे का जिश्य दिखाए जाएगा तो आप अपने लाइक शेयर और कमेंट करते रहिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसको शेयर भी करने शेयर भी करेंगे और यदि आपने अभी तक मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं इसी जगह पर है और यहां पर मंदिर के पास ही जो भंडार कक्स है जहां पर भंडारा होता है वरस में एक बार तो यह वो कीचन बना हुआ है और इस मंदिर के पास ही एक पोखरा है तलाव है उसकी खास बात यह है कि चाहे कितनी ही गर्मी क्यों ना पड़ जाए उसका पा मवेसी हैं जो जानवर है जो जंगलों में घास चरने के बाद पानी की प्यास अपनी वहां से बुझाते है और इस पोख्रे को भी आपको दिखाए जाएगा और यह हमने लगभग रोड से दस से पंद्रा मिनट चलने के बाद सेम जिपता का मंदिर और यह वह पोख्रा जिसकी में बात कर रहा था इस पोख्रे में कितनी भीष्ण गर्मी क्यों न हो जाए इसमें यह लास देखो इतनी जादा गर्मी भी इसमें इतना पानी का इस तरह है या अगर इसको आप देखो दूसरे दिन कुछ देर के बाद वो पानी फिर से उतना ही रहता है यह इतना पानी तुसमें रहे गए रहेगा और बरसाद में तो पुरा लबालब हो जाता है और उसके बाद हम आगे निकरे हैं देखिए हारी बरी वादियां किरू के यूटो चेरल की और से ग्रा कुछ रणानी है जाता है इसमें बनीविये दूर्फा आराम से जा सकते हैं अकेले जाने में आदमी और तेज जाता है तो साथ में ठोड़ा और बाते करते हुए यह कुशक्ष में जरा सब च्वारा करते है तो काफी रामणी है और मैं भी अभी इस 2022 में मेरी दूसरी यात है जब मैं इस पकार से गया हूं तो यह लेकिन यह सबसे लंबी है क्योंकि इसमें मेरे वो कम सब्सक्राइब एक से जुड़ घंटा लगातार चलना है और आपको में रास्ते में क्या-क्या चीजें हैं वह सब चीजें आपको मैं दिखा रहा हूँ और किस प्रकार का यहां पर बना हुआ है हरी भरी वादियां है जो प्लाइमेट उसको सब को दिखाते हुए और यह यह यहां पर लकडी की कोई कमी नहीं है अगर आपको जलाने के लिए लकडियां चाहिए तो यह थोड़ी म जोशाय काफी अच्छी मात्रा में इस जंगल से काव यह ली से की देश्टी से यह स्टार्टिंग का जंगल काफी ही महत्वकून है दूर दूर तक हरी भरी वादियां उचे उचे पेर और इसके थोड़ा आगे जाने के बाद ही अब कुछ समय आगे जाने के तो वहां से माज और बुरास का जंगल बुरिद्रव से शुरू हो जाता है तो यह रस्ता है देखो कि हम यहां पर निकले हैं और अगर कैची वाले रस्ते से जाते तो अभी तक पशिना पशिना हो गये होते तो यहां पर दो ऐसे करते हुए जो धार है कम सकम और 6-7 धार है लगाता है इसे पार करते रॉल मॉल जो यहां पर कहते हैं उनको पार करने के बाद ही हम सज़ुराल तक पहुंस पाएंगी तितोली तक लेकिन जल्द ही यह दिखिए निजे रोड का काम भी वहां पर चलना रहा है कुछ समय के बाद यही अगले मुझे लगता है कि फरवरी या मार्च के आसपास दो पहिया वहां और छोटी अल्टो कार मैकसा अधी ग्राम पंचयत के नीचे जो प्रायतास की प्राथीं के जला है वहां तक पहुंक जाएंगी तो फिर उसके बाद से रोड वाई दिखाए जाएगा तो बने रही है ग्रू के एस भी यूटूब चैनल के साथ